आप सबसे मुखातिव हूँ और देखिए एक इंपोर्टन चुचा करने वादा हूँ पर उससे पूर्व गरेश बदना जरूरी है बक्रतंड महा काया सूर्य कोटी समप्रभा नर्विग्नम कुरुमे देवा सर्वकाजे सुसर्वदा तो मित्रों मैं देखिए अब जो चर्चा करूँगा वो चंदराशी पर आधा रेते हैं चंदराशी से देखिए लगन राशी से देखिए और द्वान में तो कुछ नहीं वालन तो फिर नाम राशी से भी देख सकते हैं तो मैं तो अभी में जो चर्चा करूँगा बहुत ही इंपोर्टेंट है कि जिलाई का महीना चल रहा है और देखिए शनी महाराज बक्री हो चुके हैं शनी महाराज बहुत ही देखिए बक्र ग्रह जो है सुलो चलता है जब शनी तो इंट्रेक्शन टाइम बढ़ जाता है तो बक्री शनी स्ट्रॉंग हो जाते हैं और देखिए शनी के कुत्वार जो है राहू वो शनी के आगे आगे चल ला क्योंकि भगवान विष्णु की कृति है वो भगवान विष्णु की कृति है वो महभळशाली और देना अथिकारी स्वनि न्याधिष और राउ देना अधिकारी तो राहू अब इस समय आठ जुडा है देखे 18 साल बाद, 18 साल बाद इसा होता है, कि रुहनी नक्षत्र से, चंदरमा के नक्षत्र से निकल करके, शनी के नक्षत्र में उत्तर भाद्यपद में आ रहा है, आठ जुलाई से, और देखे शनी के नक्षत्र में आने का मतल़ा राहू भी, बैसे भी कहते हैं, शनी के भ ही नहीं है लेकिन आब ये सनी सान भी वार करें गे औरस नी के नक्षट करेंगे सनी महाबलशाली। राहू शनी के नखत्र में तो सपर्वाबलशाली हो गए। तो इस समय राहू और शनी दौनों मिल बहुत दोस्त हादा ऑगे सब्सक्रदैंट लेकिन बागी सब्सक्रदै लूग से बिस्त्राइब तो बहुत दूर और अगर आप भिष्टा चारी हैं तो आपको जेल भी वेश सकता है तो राहु दोनों ही काम कर सकते हैं राहु बहुत स्ट्रोंग हैим। आपको उंपको एंग आपकी मन को और साथ साथ में रहु देखिए आपको अगर आप दुरा-चारी हैं तो आपको बिष्ट पजाए है जेल भीस सकते हैं और आप अच्छा कर्म कर रहे हैं ठीक है तो आपको बिदेश भेज सकते हैं कि राहू के राहू देखिए मैं बताओं आपको कि जायते राशियों को अच्छा फल देता है वेसरों और राहू बार में भाव में वीन राशी में तो बिदेश भेजता ही भेजता है, अनि घर से बहुत दूर भेजता है तो अब जो आठ जुडाई से राहू जब शनी के नक्षट उतरभाद पदर में आ गए तो आपको देखिए आस्मान बठा सकते हैं, आपको कहीं से कहीं ले आ सकते हैं तो मैं बताओं कि कुछ राशियों को तो शनी के कृपा में वे लेगी क्यों शनी काल पुर्षकी गुड़ी के लाभाव में राहू बिदेश भाव में हैं तो आप देखिए यह आठ जुलाई से उतरभाद पदर नक्षत के राहू शनी के गहर के, शनी के राहू शनी के कोतवाल राहू, शनी का अडर मानते हुए कुछ राशियों को तो भाई कमाल की उन्नती कराएंगे, कमाल की प्रोल्रस कराएंगे तो वो राशियां कौन सी हैं, जो मैं पता हूँ, दोफिए सब्से पहली राशि मैं लिखूँगा मेश राशी, क्यों? क्यों मेश राशी के बार में भाय मैं राहवा हूथ है, यह भाया में मेन राशी में है मेश राशी वाले अगर कोशिट करने совे सबना भी तो विदेश जा सकते हैं विदेश यात्रा करेंगे विदेश ते लाब कराएंगे विदेश ते नाम कराएंगे और देखे थोड़ा धनका करता है तो होगा विदेश जाने में लेकिन बार में भाव से राहू छटे भाव को भी देखेंगे और शनी बैठें लाबाव में, तो शनी और राहू दोनों मिल करके इसमें, बहुत बड़ा लाब पहुचा सकते हैं, धनकी बरसा करा सकते हैं, बेदेश से भी और अपने देश से भी, और चुब बेठें, जो मैंने बताए कि बाहर में ऐसे बैठका छटे में देखेंगे, त वो शत्रु हंता योग बनता है, शत्रु का कुछ भी नहीं बिगाड सकते हैं, इस तम्य जो भी स्ट्रु आपकी बराइगा जो उसका ही नुक्तान होगा, नही नोकरी में अतरास में लगें, आप तो नही नोकरी सकती हैं, कहीं आप देखिए, कहीं आप देखिए, им historians हैं जो आप पर नहीं है जो इच्चा करेंगे वो मिलेगा और देखिए गुप्त थिन की प्राप्ति करा सकते हैं आपको शेयर मार्केट से लाप दिला सकते हैं कहीं आप ऐसी बिद्या जानते हैं कुछ तांत्रमंत उसका काम करते हैं एकदम अचानक से लाव होगा पैत्रिक और शनी के नक्षरत में हैं तो राअ शनी की भाद इंबार करेंगी तो शनी बीचते बेटे कहा हैं लाब भाव में तो शनी भी लाव है हैं धनी संदेंगे और एक, दो, तीन, तीन-तीरी दर्श् excit say's a आपके शरीर को तो तो थीक हो रही है आप वो तो दवायं भी काम कर रही हैं आपको बलके दवायं छोड़नी पड़ेंगी यह आपका तीसरे भाव लगने शरीर को दिख रहे हैं शनी महराज तो एक दो तीन चार पाँच और छह साथ आठ नो दस और देखें शनी महराज भी अस्ट्रम भाव को देखेंगे जहां राहू भी देख रहे थे नमी दस्टी से तो राहू और शनी दोनों ही गुप्त धन की प्राप कराएंगे आपको तो मैं समझता हूँ और नई नौकरी मैंने प्राइदी आपको यह अच्छा फाइदा लाव संतान को भी लाव है क्योंकि शनी जो 11 में बेटे हुए और शनी की दस्टी पड़ रही है पांच में बाव पर तो मैं समझता हूँ शनी और राहू दोनों मिलकर किस्ते में नयाधीश और कुत्वाल साफ या सेनापती राक्षवसों के सेनापती जो जो ऐसे जो ग्रहे जो राहू के तू या बुद्ध भी यह सब उसमें आते हैं असर हादश हो Zanthsनी में और beauty seniden सेना बाकी किरह आते तो आपको बेटे जूडरी सuse 8% मिलकर के लिए दिकार राशी को मैं समझत्य हूं अच्छा खाधा लाव मिलना और तो दीग अगली राशी जीश को मैं समझता अपने दसमेभाव में तो रोजिकार में नौकिरी में व्यापार में सब में आपको उचाल लगाएंगे और शनी की देखिए साथ आठ नो दस शनी की जो है यहां से राहु जो है देखिए ग्यार में भाव में तो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो तो राहु जो है देखिए आपके संतान भाव को देखेंगे राहु आपके तांपत जीवन को ठीक करेंगे आपके ब्यापार में लाप पुछाएंगे जो ब्यापार में जो है मतलब एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, और पार्टनर्स का अच्छा सवर कराएंगे। तो राहु इससे मैं, बहुत ही, स्ट्रॉंग पोजिशन में हैं, शनी के नक्षेत्र में हैं, और देखें, शनी के एक कदम आगे चल ले हैं, आगे- आगे, तो भई, बहुत अच्छा, विसब राची के लिए भी, ये आठ जुलाई के पासे, बक्री शनी और महाबली राहु महाबली ही नहीं कि युवावस्ता में भी राहु है, इसनमें एंगल बाइस भी डिग्री दिशावल से भी हो बलशाली है, तो मैं तो समझता हूँ भई, मेश के साथ ब्रशब, ब्रशब के बाद मैं बताऊं, तीसरी राची जो है, मितुन भी जो है, मितुन के लिए क्यो तो राहु दसमेवाव से आपके काल शेत्र में, जॉब में, नौकली में सम में लाप हो जाएंगे, ये तो मतलर दसमें, ग्यार में और बार में नमेवाव में स्थारे गिरह अच्छा फ़ल देते हैं, शनी नमेवाव से भागे बढ़न करेंगे, और आपको देखिए राह बारी बंगला जू से इस्तम मिलेगा, और शनी जो है, 1,2,3,4,5,1,2,3, शनी जो ज्याह से देखिए, नमेवाव से, 1,2,3,3,3, 6 द रेकिंगे, लाब भाव में, तो शनी का भी लाब हानमेत करेंगे, महितन जाशी को, और तीन, चार, पांच, साथ, आठ, नौद, दस शनी जो है छटे भाव पर भी आपके देगे तो सत्र हंता बीमारी हंता रोग रनसे मुक्ती नई नोगरी नया जौब सब कुछ मिल रहा किसको मिथुन राशी वालों को तो भई मिथुन राशी वाले भी इसमें राहू और शनी दोनों का यूगल बंदी से बहुत विश्यस लाप पाएंगे और मिथुन के बाद अगला नमबर आता है करक राशी का क्रक राशी के लिए राहू आगए लाभ भाव में भाव का मतलब भाव का मतलब होता है कि भाग बरसन आपका आपका भाग आस्मान को छूये खा हो यहां राभ बार में मिल राशी महर मीन राशी हा गई कर्ण राशी के लिए नमे भाव में गर राशीवेर नमे भाव से चीशर में divid Willaw में तो फल पाओगे और भागे बढ़न तो ही रहा है आपका एक दो तीन चार पास लगन को देख रहा है तो शरीर भी आपके इच्छाएं बहुत ज्यादा होंगी उनकी इच्छाओं की पूर्ती करेंगे आप तो आपको और शुक मिलेगा मानसिक शुक भी मिलेगा शारीर शु बढ़न नम पंचंप का योग बनता है तो मैं समझता हूँ शंतान को भी आपके करकड़ासी बारों के संतान को भी जो है विश्वेस ला मिलेगा संतान सिक्षा के छेत्र में तरकी मिलेगी और श्णी तो फिर देखिए अस्टम में हैं अस्टम के सनी तोड़ा सा श्रीर को वह जणा आप बचाकर रखिये चोड़ चपड़ से बचाकर रखिये लेकिए धन भाव को दिख रहे है तो धन तो खर्चा करा देंगे पर अचानक धन दिला भी जाएगे दोनों कामे लिखे तो थोड़ा सा खर्चे को आप नियम मतला कुछ आप लिमिटर रखिये खर्चा क तो उससे आपको थोड़ा सा अलाम मिलेगा और अचानक धन की प्राप्टी करा सकते हैं लोट्री से कई सियन मार्केट से तो मैं समझता हूं करक राशी के लिए यह काफी अच्छा काम है और करक राशी के बाद मैं अगली राशी देखता हूं जो राहू से और देखिए मैं समझता हूं सिंग राशी के लिए भी सिंग राशी के लिए राहू जो है आगए आठमे भाव में तो आठमे भाव से धन भाव को देखेंगे यह आपको अचानक तो जो भी काम अचानक माला है अचानक कोई आपको ऐसा काम मिल जागा इंसे ला तो गुप्त, धन, गुप्त, शेयर मार्केट, प्रपर्टी, पैत्रिक संपर्टी, ऐसी सब कुछ मिल सकती है, धन का लाव तो होगी होगा बड़ी, और यहां से दिखिए राहू की जो दिस्टी पढ रही है, अब दिस्टी बहुत इंपोर्टेंट राहू की क्यों? कि दिख बतवब बयाओ को जान शूख साथन को, और सुक साथनों में आप मिलेगा प्राफ्ती जो चाहेंचे मिलेगा आपकी इच्छा पूल्य होगी, राजि multitि में सफलता मेलेगी अँशी क काम में सफलता मेलेगी उसके अलावा आबा आपको गाड़ी, मदवाम काम मील सकता ह आपको गाड़ी, मंगला, मकान सब मिल सकता है, लेकिन सतरक्ता पढ़ते पढ़ेगी आपको, और राहू कहीं किसी ऐसे काम में आपको नफसाद हैं, जो दोर नंबर का काम जो होता है, उससे बचके रहेगा, को अबासा मला को तो आपने जमीन खरीदा है course की नियरा कर हुए अपने दिमाग को लपने दयेते हमें ऐलो वे उसके अमजना से काकटा चसे करें कर大इये शनी तो देखिए श्रत महापरुद राजयोबरा के बढ़े हुए है, 17 भाव में, तो शनी अबक्री हो गए तो और स्ट्रोंग हो गए, तो शनी आपके शरीर को भी देखेंगे, और शनी जो है आपके देखिए, 8, 9, 10, शनी भी चौते भाव को देखेंगे, राहू और शनी शनी दोनों ही आपके चत्रत भाव को देख रहे हैं, यानि आपको राजिंटी की छेत्र में, नया काम, कोई बैसर नया काम मिल सकता है, आपको समाज में कोई नया काम मिल सकता है, आपका मान सम्मान बढ़ सकता है, तो ये राहू आपके शनी दोनों में लेकर के शनी बतर विषेस लाइब आपको चौते वाओ से अब मैं समझता हूं है इसके बाद जो राशी बहुत ज्यादा लाप पाईगी वह राशी कॉन सही हो सकती है वह राशी देखिए तुला राशी हो सकती है कि तुला राशी शनी की अपनी राशी है और तुला राशी के लिए देखिए साथ नंबर की राशी है तो आप देखिए साथ नंबर की राशी में ये कहां कहां सनी और राव बेटे हुए है तो आप देखिए का कि सनी और राव शनी तो रेखिए तुला राशी वो बहुत प राहु भी चुके शनी की राशी है, तो राहु कैसे पीछ रह जाएंगे, राहु भी लाद देंगे, राहु भी अपने मीन राशी में बेठे हुए न, राहु जो सब्तम भाव में बेठे हुए है, तोला राशी भी शनी भाव में बेठे हुए है, और पांच में भाव में श शन्तान को भी लाब है और छटेवाव से शत्रोहंता धोग और च्टेवाव से विदेस में लाब तो मैं समझता हूं ये अच्छा खाता तुला राशी के लिए बढ़ी अला मिलना है क्योंकि शनी की राशी है राशी तो शुक्र की है पर शनी को प्री है शुक्र की राशी होने के कारण इसलिए मैं समझता हूं कि अच्छा खाता अला मिलना है तुला राशी को तुला राश यहीं दस नमबर की राशी है शनी की अपनी राशी है और मगर राशी से देखिए 10-11 बार थर्ड हाउस में आगे पराक्रम के भाव में राहू यहां से यह भाग भाव को देखेंगे इसलिए मैंने कंसिडर किया जो देख रहे हैं भाग बढ़न करेंगे शनी की सपोर्ट पा बागे ब्रतन होगा तो लावी लाव है और पराक्रम करेंगे जतना पराक्रम शनी उतने खुद होते हैं शनी खुद मकर राशी के लिए धन भाव बेटे हुए और धन भाव से शनी जो है एक, दो, तीन सुख भाव को देख रहे हैं चार, पांच, शह, साथ, और आठ, नो और सनी देखिए कारशेत्र में भी तुरह राशी को देख रहे हैं मकर राशी के, मकर राशी के, यहां से देखिए पांच, साथ, आठ, नो, नहीं, दस, नहीं, दस में दस्ती है तो सनी का दस्मी दह्स्ती जो है ग्यार पेंगा। तो फेर दखीए, लाभी लाभ, लाभ मिलता है। ग्यार होट से तो वेविन सिर्टों से धन की प्राप्ती होती है। तो औरत की आकरी राशी जो बहुत ज़्यादा लाप पाएगी, क्योंकि ववी शनी की राशी है, कुम राशी को मैं कंजिणर करता हूं, तो कुम राशी के लिए, शनी जो है लगण में मैठे हुए हैं, और राहू जो है धन भाव मेठे हुए हैं, धनект भाव के राहु धनतो देंगे देंगे और राहु शनी की बत करेंगे शनी का क्रपय मिल रही है और सनी लगें में में मेठे कुए है तो शनी देखिये शताम भाव को देख रहे हैं और राहु जो हिस छटेवा को ए घ्यत्व प्याद के लिछ छॉप में पीड़ की कलीन यूपुटाव में यूपार भीम्माजीयोग की लिनायोग कि कुम अर्जाय इंध के स्वेली के बेड़े paper everyday तो शनी खुद दोनों मिल करके, शनी राहू मिल करके, शनी सत्म को देखना है, और शनी की जो है, साथ, आठ, नो, दस, शनी की दस्त्री भी पड़ रही है कार शेत्र में, और राहू की दोनों की पड़ रही है, राहू की नमी दस्त्री, शनी की दस्त्री, तो कार शेत्र में जोब में, ब्यापार में, नौकरी में, जो भी काम कर रहे हैं आप, उस सब में आपको बिशेजला मिला है, तो में तो यह देखिए, मैं जो बताया आपको राशियां, कितनी सारी राशियां है, जो के इस समें राहू की कृपा मिल लगी है, क्यों राहू इस समें बड़े सब में, जो राशियां है, आप देखिए, कि अमरद पर पान किया था, तो अमरद घले तक आगा था, हानाक गलास उतसने चक्रत से कार दिया विशनु बखवार ने, तो ऊपर का हिस्ता हमर हो गया, और नीचा का हिस्ता राहू के ही नहीं, उस को केटु का, इस सर्प माली ह सर्प का नीचा का हिस्ता है, और सर्प का मुगा हिस्ता है, उपर का हिस्ता है, तो और आप शनी के नक्षरत्र में हैं, तो बई शनी, शनी भी आप जानते हैं कितने प्रवल, और शनी को मैं हमेशा करता हूँ, शत्रुमत्मानिये, शनी हमेशा मित्र बिर्वार करते हैं, कभी किसी का शत्रू नहीं है, अच्छे भले आदमी का, तो मित्रो अभी ये देखिए, मैं आठ जुराई से, इस्ट्रोंग सनिय इस्ट्रोंग रहा हूँ, एंगल भाइद भी और नक्षत्र भाइद भी, बहुत जवरदस्त कृपा मिल लेगा, ये जुराई का महिना बहुत मित्रो अभी मैं बिराम लूँगा, पन्विंद यही करता हूँ, आपसे के मेरा चैनल प्लीज सब्सक्राइब करिए, और बैल लागन को प्रेस कीजिए, और जाते जाते कमेंट में कुछ लिखना चाहें, लिखिएगा, नहीं लिखना चाहतें तो महागरेश आए नहां, लिखिए भवान ब्रेश का आशिवा जरू पाइएगा, मित्रो नमस्काइब,